हेलो फ्रेंड्स, पिछले लेक्चर में हम लोग बात कर चुके हैं बैटल ऑफ सरहिंद। उसके पहले लेक्चर में हम लोग बात किए थे बैटल ऑफ मछीवाड़ा। ये दोनों कहानी 1555 ईस्वी में हुआ था। दोनों युद्ध जो हुआ था 1555 ईस्वी में हुआ था। 1556 ईस्वी में हुमायूं का डेथ हो जाता है, ठीक है। ये 1555 ईस्वी में किसके किसके बीच में बैटल होता है, तो याद रखिए Mughal Empire की बात कर सकते हैं और इधर से सूरी डायनेस्टी के बीच में बैटल होता है। और इस बैटल सरहिंद के बाद में सूरी डायनेस्टी समाप्त हो जाता है और इंडिया में फिर से Mughal Empire एस्टैब्लिश हो जाता है। 1556 ईस्वी में हुमायूं डेथ होता है और फिर Akbar राजा बनता है। तो ये सारी कहानी होता है। अब हम लोग बात करें Akbar के बारे में, तो Akbar का बायोग्राफी और साथ में Harka Bai का बायोग्राफी, इसमें कुछ बातें और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हम लोग इसमें कर लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। मैं हूं k kashyap और प्यारा चैनल आपका iq Kashyap competitive. चलिए आप याद रखिएगा Akbar का तो नॉर्मल सा आप Akbar नाम जानते हैं, लेकिन इसका ओरिजिनल नाम क्या है, तो याद रखिएगा अबुल फजल जलालुद्दीन मोहम्मद Akbar इसका ओरिजिनल नाम है। कौन सा? अबुल फजल जलालुद्दीन मोहम्मद Akbar इसका ओरिजिनल नाम है। देखिएगा Akbar जो है सेकुलर टाइप का था, ये तो नहीं कह सकते क्योंकि सेकुलर तो पूरा फाइनली नहीं कह सकते, लेकिन सेकुलर टाइप का था, ठीक है। इसलिए इस तरह का इसका पॉलिसी, रिलीजियस पॉलिसी इस तरह का होता था कि लोग इससे ज़्यादा प्रभावित हो जाते थे, इसलिए लोग इनका नाम दिया था Akbar the great, ठीक है। तो इनको Akbar the great भी कहा जाता है। हम लोग जानते हैं कि 1540 ईस्वी में हुमायूं को शेर खान भगा दिया था इंडिया से। भागने के बाद ये भागा, भागने के बाद यहाँ पे सूरी डायनेस्टी एस्टेब्लिश्ड हो गया और ये भागा उसी पीरियड में 1541 ईस्वी में शादी किया और 1542 ईस्वी में Akbar का जन्म होता है। तो याद रखिएगा Akbar का जो जन्म होता है 25 अक्टूबर 1542 ईस्वी में, कहाँ पे, तो याद रखिएगा अमरकोट में इसका जन्म हुआ है। अमरकोट कहाँ है, तो सिंध में है। इंपॉर्टेंट बात है, कहाँ पे है, सिंध में है। सिंध कहाँ पे है, तो याद रखिएगा कहाँ पे है, तो पाकिस्तान में है। तो इंपॉर्टेंट बात यह है, क्या अभी सीख लिए कि इसका Akbar का जन्म कहाँ पे हुआ था, तो अमरकोट में हुआ था। अमरकोट कहाँ है, सिंध में। सिंध कहाँ है, पाकिस्तान के अंदर में हुआ था, ठीक है। अभी के डेट में ये पाकिस्तान में, उस समय की बात करें तो इंडिया पूरा एक ही था, पाकिस्तान नाम का चीज़ नहीं था। लेकिन ये प्रेजेंट के सिचुएशन में ये नाम मैं दे रहा हूँ कि सिंध पाकिस्तान के अंदर में अभी ये सिचुएटेड है, ठीक है। अब याद रखिएगा ये अमरकोट जो है, यहाँ का जो रूलर थे, यहाँ पे मैं लिखा हूँ Akbar born in the Rajput empire, ठीक है। ये कहाँ पे बॉर्न होते हैं, तो एक राजपूत के घर में ये जन्म लेते हैं, ठीक है। ऑफ the Amarkot, कहाँ पे, तो अमरकोट, इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। ये Akbar कौन है, मुस्लिम है। अब याद रखिएगा हुमायूं जो है इनके फादर की बात कर रहे हैं, ठीक है। ये तो इधर उधर भाग भाग रहा था क्योंकि इसके पास कोई एस्टैब्लिश करने के लिए जगह नहीं था। क्यों नहीं था, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि इसके पीछे कौन पड़ा था, शेर खान पड़ा था। तो ये कह सकते हैं कि हर जगह कहीं ना कहीं रिक्वेस्ट करके कहीं ना कहीं रहता था। बाद में यूनाइट करके आया 1555 ईस्वी में फिर से एस्टेब्लिश किया, वो अलग बात है। लेकिन शुरू शुरू में इसके पास रहने के लिए कह सकते हैं कि उस तरह का घर नहीं थे, इसके पीछे बहुत सारे दुश्मन थे, तो ये सारी कहानी इसके पीछे चल रही थी, ठीक है। तो याद रखिएगा उस समय जो ये Akbar जिस समय जन्म लेने वाला था उस समय ये रिक्वेस्ट करके अमरकोट में रहा, ठीक है। अमरकोट में ही इसका जन्म हुआ, किसका? Akbar का। ये सर्वाइव किया कहाँ पे? अमरकोट के। अमरकोट कहाँ थे ये याद रखिएगा, ये राजपूत रूलर है। कौन सा? राजपूत रूलर, जिनका नाम क्या है? महाराजा विरसल। याद रखिएगा हिंदी में विरसल लिखा रहेगा और इंग्लिश में विरसला लिखा रहेगा। तो इंपॉर्टेंट बात है कि इनका जो ये अमरकोट के जो राजा है उस समय का, वो कौन सा? महाराजा विरसल है या फिर विरसला है, ठीक है। अमरकोट कहाँ पे है? ऑलरेडी हम लोग बात कर चुके हैं कहाँ पे है, तो पाकिस्तान के अंदर में है। तो इंपॉर्टेंट बात यह है। तो ये जन्म जो होता है Akbar का, एक हिंदू राष्ट्र में होता है, एक हिंदू घर में होता है, जिसके कारण Akbar का नेचर भी किस तरह का, एक हिंदू टाइप का होता है, ये ये प्रो टाइप का होता है, ठीक है। ये जो है अपने रिलीजन के साथ में दूसरे के रिलीजन को भी, रिलीजियस को भी क्या करते हैं, रेस्पेक्ट करते हैं, इसलिए तो Akbar द ग्रेट भी कहा जाता है। हम लोग बात कर लेते हैं एक ही बार इनका डेथ कब हुआ था, तो 27 अक्टूबर 1605 ईस्वी में इनका डेथ हुआ था। कैसे हुआ था सारी कहानी हम लोग करेंगे, लेकिन फिलहाल इतना ही याद रखिए कि 27 अक्टूबर 1605 ईस्वी में इनका डेथ हुआ। और कहाँ पे हुआ, तो फतेहपुर सीकरी में। कहाँ पे हुआ, तो याद रखने की बात है फतेहपुर सीकरी में। फतेहपुर सीकरी कहाँ है, तो याद रखिएगा यूपी के अंदर में है, यूपी उत्तर प्रदेश के अंदर में है, ठीक है। इनको दफनाया कहाँ पे गया, इनका टॉम कहाँ पे, तो इंपॉर्टेंट बात है सिकंदरा में है, ठीक है, सिकंदरा में है। सिकंदरा कहाँ है, आगरा में है। आगरा कहाँ है, तो यूपी में है। तो याद रखिएगा ये सारी कहानी, इनका बेस जो रहा यूपी के आसपास ही रहा है। Akbar का बेस, बेस कह सकते हैं, इनका ज़्यादा लगाव ये, ये फतेहपुर सीकरी से सबसे ज़्यादा इनका लगाव रहा है, ठीक है। अब याद रखिएगा Akbar मरा कब, 27 अक्टूबर 1605 ईस्वी में। कहाँ पे, तो फतेहपुर सीकरी में। फतेहपुर सीकरी कहाँ है, यूपी में, ठीक है। इनको दफनाया कहाँ, सिकंदरा में, ठीक है। और ये सिकंदरा कहाँ है, आगरा में। आगरा कहाँ है, यूपी में। तो ये बात हम लोग याद रखेंगे। दूसरा बात याद रखिएगा, इसके फादर की बात करें तो हुमायूं इसका कौन है, फादर है। इसके मदर की बात करें जिससे जन्म लिया था ये हमीदा बानू बेगम, ठीक है। इनका ये इनसे जन्म हुआ था कौन, Akbar, ठीक है, हम हमीदा बानू बेगम। अब याद रखिएगा Akbar हम लोग जानते हैं ये हुमायूं का क्या है, हुमायूं का बेटा है। हुमायूं किसका, बाबर का बेटा है। बाबर जो बिलोंग करता था उज्बेकिस्तान से, तो याद रखिएगा इसके जो, इसके कह सकते हैं वंशज, ठीक है ना, ये बिलोंग करते हैं तिमूर डायनेस्टी से। कौन सा, तिमूर डायनेस्टी से। इंपॉर्टेंट बात, तिमूर डायनेस्टी से ये बिलोंग करते हैं, ठीक है। ये कहाँ पे, अभी तो इसका एक्सपेंशन कह सकते हैं उज्बेकिस्तान के आसपास में है, ठीक है। तो उस समय वहां तक हम लोग बात करें इनके वाइफ्स की, तो याद रखिएगा इनके वाइफ्स जो है Harka Bai, Harka Bai एक हिंदू रूलर है, ठीक है ना, हिंदू प्रिंसेस है, याद रखिएगा।
किनके ये प्रिंसेस है हम लोग बात करेंगे जब इनके बारे में हम लोग डिटेल्स करेंगे। तो याद रखिएगा शादी के पहले इनका नाम Harka Bai है, ठीक है, जिसको जोधाबाई कहता है, लेकिन कहीं इसका प्रूफ नहीं कि जोधाबाई भी है। तो Harka Bai एक्चुअली इनका ओरिजिनल नाम होता है। जब शादी होता है तो मुस्लिम नाम रखा जाता है मरियम उस जामिनी, ठीक है, शादी के बाद का नाम है मरियम उस जामिनी, ठीक है। दूसरा इनकी अगर पत्नी की बात करें तो रुकैया सुल्तान, ठीक है, रुकैया सुल्तान इनका दूसरा पत्नी है, ठीक है। रुकैया सुल्तान हम लोग के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, हम लोग के लिए इंपॉर्टेंट है Harka Bai, तो Harka Bai के बारे में हम लोग समझेंगे, ठीक है। अगर हम लोग बात करें इनका बेटा मतलब यसूस की बात करें तो हुसैन मिर्जा या हुसन मिर्जा, ठीक है, याद रखिएगा हसन मिर्जा या फिर हुसैन मिर्जा, ये दो नाम है इंपॉर्टेंट है। और साथ में सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट है जहांगीर, ठीक है, तो इनके बारे में याद रखिएगा। तो तीन नाम जो इंपॉर्टेंट है उनको लिखे हैं, कौन सा, हसन मिर्जा या हुसैन मिर्जा, हसन मिर्जा, हुसैन मिर्जा और फिर जहांगीर, क्योंकि Akbar के बाद जहांगीर ही राज करने वाला है किसके ऊपर, तो Mughal Empire के ऊपर, ठीक है। अगर हम लोग बात करें Akbar ये रिलीजियस इसका कौन सा था, तो याद रखिएगा सुन्नी इस्लाम का था। आगे चल के Akbar एक नया सा धर्म का भी ईजाद करता है, वो हम लोग सारी बात करेंगे। तो हम लोग जानते हैं दीन इलाही करके एक धर्म का एक क्या करता है, ये एस्टेब्लिश करता है, लेकिन सक्सेसफुल नहीं होता है। लेकिन ये इनिशियली बिलोंग जो करता है किसी से, सुन्नी इस्लाम से ही बिलोंग करता है, ठीक है। अब याद रखिए Harka Bai जो है, ये Harka Bai was the princess of Rajput, ठीक है, ये राजपूत का क्या होती है, एक रानी होती है। तो याद रखिएगा ये कौन चीज़ है, ये बॉर्न, ये बॉर्न होती है एज अ हिंदू, ठीक है, लेकिन बाय the marriage ये कौन चीज़ हो जाते हैं, तो मुस्लिम हो जाती है। तो चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं किसके बारे में, Harka Bai के बारे में। हम लोग जानते हैं Harka Bai का जो ओरिजिनल नाम ये है Harka Bai ही, बाद में शादी होता है तो इनका नाम जो बदल के रखा जाता है मरियम उस जामनी नाम बदल के रखा जाता है। क्यों? क्योंकि Harka Bai जो है ये हिंदू नाम है, ठीक है, क्योंकि ये शादी करती है Akbar से जो कि मुस्लिम होता है, इसलिए इनका नाम चेंज करके मरियम उस जामनी रखा जाता है। हम लोग बात करें Harka Bai जो थी ये राजा भरमल की बेटी थी। याद रखिएगा राजा भरमल जो अजमेर का एक क्या होते थे, किंग हुआ करते थे। तो याद रखिएगा डाउटर ऑफ राजा भरमल, ये कौन थी, कौन Harka Bai जो थे डाउटर ऑफ राजा भरमल, मतलब राजा भरमल की ये बेटी थी, ठीक है। इनका जन्म जो हुआ था 1 अक्टूबर 1542 ईस्वी में हुआ था। याद रखिएगा 25 अक्टूबर 1542 ईस्वी में ही Akbar का जन्म होता है, ठीक है। और ये अमेर, अमेर, अमेर पोर्ट में इनका जन्म होता है, ठीक है। उनका उसका कहाँ पे होता है, तो याद रखिए हम लोग जानते हैं अमरकोट में उनका जन्म होता है। किसका, तो Akbar का, ठीक है। लेकिन ये कहाँ, अमीर में। अमीर कहाँ है तो याद रखिएगा राजस्थान के अंदर में है। तो ये बर्न होती है वन अक्टूबर कौन सी, पंद्रह सौ बयालीस ईस्वी में, एक अक्टूबर पंद्रह सौ बयालीस ईस्वी में। और डेथ कब होता है तो याद रखिएगा नाइनटीन मई, उन्नीस मई में सोलह सौ तेईस ईस्वी में। तो याद रखिएगा पहले Akbar मरता है सोलह सौ पाँच ईस्वी में, उसके कुछ दिन बाद में ये मरती है सोलह सौ तेईस ईस्वी में। इनका जो कब्रगाह है याद रखिएगा सिकंदरा में ही है, क्योंकि हम लोग जानते हैं Akbar का भी कब्रगाह कहाँ पे है तो सिकंदरा में ही है, जो कि आगरा में है, ठीक है। इनकी बेटा की बात करें तो वही बात हसन, हुसैन और जहांगीर। जहांगीर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट राजा बनता है, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं Harka Bai. Harka Bai जो है डायनेस्टी की बात कर लेते हैं, वंश की बात कर लेते हैं, तो एक कछवाहा वंश से बिलोंग करती थी बाय the birth. इनका जन्म हुआ था कछवाहा वंश में, लेकिन इनका शादी हुआ कैसे, तो Akbar से, जो कि मुस्लिम थे। मैरिज होता है तो तिमुरिड ए डायनेस्टी में कन्वर्ट हो जाती है आफ्टर the marriage. हम लोग बात करते थे हिंदू रिलीजन की बात करते हैं, हिंदू होती है। इनका जन्म होता है जहाँ पे अमर या फिर इसको अंबर पोर्ट भी बोलते हैं, अंबर फोर्ट भी बोलते हैं। तो इंपॉर्टेंट बात है कि अमर या फिर अंबर फोर्ट बोलते हैं, जो कि कहाँ पे है, राजस्थान के अंदर में। तो ये इंपॉर्टेंट बात है, अब समझिएगा। इसके बाद हम लोग जो बात कर, ये तो बेसिक बात हो गई जो कि Akbar के बारे में है, लेकिन अब जो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे जो इंपॉर्टेंट थिंग, कितने ये बिल्डिंग बनाए, कौन कौन सा बिल्डिंग यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, कब जजिया हटाया, कौन जजिया को इम्पोज किया, जो इंपॉर्टेंट इनसे रिलेटेड है। उसके बाद फिर हम लोग बैटल पे बात करेंगे। तो चलिए इसमें इतना ही रहने देते हैं, जब तक एंजॉय करें और पढ़ाई करें।